Won't let you go. I need you by my side.
So hello friends, welcome back in the learning video. I hope आज आपकी ट्रेडिंग अच्छी खासी रही होगी। अगर आपने टाइमली प्रॉफिट्स यहाँ पर बुक किए होंगे मार्केट के अंदर तो आपने अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया होगा। अदरवाइज आज पूरी की पूरी मार्केट साइडवेज थी। तो यहाँ पर देख सकते हो कि आज अगर मैं यहाँ पे थर्टी मिनट की टाइम फ्रेम के अंदर आपको दिखाऊँ तो मूवमेंट क्या देखने को मिला आज हमें यहाँ पे। देखिए Resistance है मेरा इंपॉर्टेंट 44,980 का, यहाँ पे Support मेरा 44,800 का। इसी बीच हमारा यहाँ पे पूरा का पूरा ओवरऑल यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिला। और मैं बात करूँ यहाँ पे कितने पॉइंट्स का मूवमेंट हो रहा था, और अगर मैं बात करूँ तो होल डे कितने पॉइंट्स का मूवमेंट देखने को मिला, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर कितने पॉइंट्स का आपको मूवमेंट देखने को मिल रहा है, करीबन करीबन 100 पॉइंट से भी कम का। यानी कि आज जो मार्केट थी बैंक निफ्टी यहाँ पे पूरी की पूरी साइडवेज थी। देखिए जितना मार्केट अप जाती थी उतना down, up down up down up, यानी बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं था। अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ एक जो बड़ी कैंडल आपको ग्रे और यहाँ पे रेड देखने को मिल रही है, या फिर आपको यहाँ पे एक रेड बड़ी कैंडल दिख रही है, यही एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला। अदरवाइज पूरा का पूरा मार्केट देख सकते हो यहाँ पर होल डे आज मार्केट ने साइडवेज तरीके से मूवमेंट किया। होल डे यहाँ पे कॉन्सोलिडेटेड रहा इसी लेवल के अंदर, जो कि यहाँ पर देख सकते हो कि आज की ओपनिंग ये रही और क्लोजिंग देखिए ये रही, पूरा का पूरा इसी जोन के अंदर ही मूवमेंट देखने को मिला। और इसके अंदर मार्केट के अंदर कौन ही ट्रेडिंग कर पाएगा, यहाँ पर ये चीज़ थी जो कि आज अगर मैं बात करूँ तो अवॉइड करने वाला डे था अगर आज मैं डिस्कस करूँ तो। लेकिन यहाँ पर मार्केट एक बार गई थी तो यहाँ पर एक बार चांस जो बना था पुट साइड के लिए तो वो एक क्लियर था, क्योंकि देखिए ये एक जो ट्रेंड आपको देखने को मिल रहा है एक डाउन ट्रेंड, इस ट्रेंड लाइन के बिलो ही मार्केट मूवमेंट कर रहा है। तो जब यहाँ पे मार्केट हाई पे आया था, इस वाली ट्रेंड लाइन पर टच किया था, इसको ब्रेकआउट नहीं किया था, वैसा ही रिवर्सल आना स्टार्ट हो गया था। तो आप अच्छा खासा यहाँ पे एक डाउन साइड के लिए ट्रेड लेते तो आप अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर बना सकते थे। अगर जिन्होंने यहाँ पे देखी थी ये ट्रेड लाइन, उन्होंने अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया। अदरवाइज यहाँ पर बिल्कुल भी ट्रेडिंग डे नहीं था, ट्रेडिंग सेशन नहीं था, यहाँ पर केवल केवल trader ट्रैप हुए थे अगर मैं बात करूँ तो। और यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि कल कैसा परफॉर्मेंस कर सकता है। जैसा कि आज मूवमेंट देखने को नहीं मिला, जैसा कि जैसा कि लग रहा था कि आज मार्केट हो सकता है कि इस लेवल तक आएगा फिर वहाँ से बैक करेगा, जो हम जो हमने डिस्कस किया हुआ था कि हमारा इंपॉर्टेंट Resistance है यहाँ पे 44,978 का, इसके ऊपर अगर मार्केट ग्रे कैंडल सस्टेन करती है तो इसलिए हम यहाँ पर फर्स्ट लेवल सेकंड लेवल तक जा सकते हैं। वैसा देखने को मिला नहीं, फिर से उसी लेवल के आसपास, उसी लेवल के आसपास मार्केट ने क्लोजिंग दी है, दे दी है। तो फिर से मेरा वही इंपॉर्टेंट Resistance फिर से आज होगा, जो कि मेरा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है Support के आसपास। और देखिए मार्केट का मूवमेंट जो करंट है वो अप और डाउन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और मैं यहाँ पे बात करूँ तो बैंक निफ्टी थोड़ा सा बुलिश देखने को मिल रहा है, बैंक, बैंक सॉरी निफ्टी थोड़ा सा निफ्टी फिफ्टी थोड़ा सा बुलिश देखने को मिल रहा है। और वहाँ से हमें थोड़ा सा हंड्रेड पॉइंट्स एक अप साइड के लिए देखने को मिल सकता है अगर मैं बात करूँ तो। तो उसको देखते हुए अगर मैं बात करूँ बैंक निफ्टी का तो इंपॉर्टेंट Resistance मेरा यही होगा। देखिए मार्केट ने क्लोजिंग दी है यहाँ पे 44,830, 40 के अराउंड, तो इंपॉर्टेंट Support के आसपास, इंपॉर्टेंट Support के आसपास ही मार्केट ने क्लोजिंग दी है। तो कल अगर ये एक Support मेरा ब्रेकआउट देता है और इसके बिलो एक रेड कैंडल क्लोज करता है तो आपको इजीली मेरा फर्स्ट लेवल यहाँ पे 44,000, पहले तो आपको ये वाला लेवल मेरा लेवल देखने को मिलेगा, मेरा फर्स्ट लेवल 44,700 का ये पहला लेवल देखने को मिलेगा और इसे भी ब्रेकआउट करेगा तो इजीली यहाँ पे 44,600 का लेवल देखने को मिलेगा और इसे ब्रेक करेगा तो इसलिए आपको यहाँ तक मार्केट आएगा, जो कि कल है फिन निफ्टी की एक्सपायरी। तो आपको एक्सपायरी के अंदर अगर यहाँ से मार्केट ने ब्रेकआउट नहीं दिया कॉल यहाँ पे कॉल साइड के लिए, तो आपको एक एक्सपायरी के अंदर जैकपॉट यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिलेगी। आपका एक्सपायरी सेटअप क्या बनेगा, यहाँ तक मार्केट हो सकता है। देखिए पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे बता रहा हूँ कि क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पे अगर ब्रेकआउट किया तो मार्केट आएगा डाउन ट्रेंड, डाउन साइड के लिए आएगा, अप डाउन अप डाउन करेगा, ऊपर नीचे भी मूवमेंट करेगा। हो सकता है फाइनली यहाँ पर जाए जाए ना, नहीं कर नहीं वहाँ पे नहीं किया तो इसी लेवल के आसपास घूमेगा और फाइनली अगर मैं बात करूँ 2 बजे 12 बजे के आसपास एक तेज़ी के साथ फॉल करेगा। ये पॉसिबिलिटी रहेगी अगर मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट नहीं देता कॉल साइड के लिए तो। तो ये आपको एक्सपायरी सेटअप देखने को मिल सकता है यहाँ पे। और यहीं पे अगर मार्केट ने ब्रेकआउट दे दिया कॉल साइड के लिए, हो सकता है कि ओपन करे, यहाँ तक आए, ऊपर नीचे ऊपर नीचे करे मूवमेंट इसी लेवल के अंदर या फिर इसी लेवल के आसपास मूवमेंट करे और इसे ब्रेकआउट दे देता है तो अच्छा खासा आपको कॉल साइड के लिए एक्सपायरी में देखने को मिल सकता है। ये दूसरी पॉसिबिलिटी हो गई। और मैं बात करूँ यहाँ पे अगर बैंक निफ्टी ने ब्रेकआउट दे दिया, कल क्लोजिंग दे दी एक गैप अप में, यानी कि अगर ब्रेक कर दिया 45,000 के लेवल को और यहाँ पे एक ग्रे कैंडल बना देता है तो ईजिली आपको यहाँ पे अप साइड के लिए मेरा पहले लेवल देखने को मिल सकता है 45,135 का और दूसरा लेवल देखने को मिल सकता है 45,350 का, यानी कि इसके बाद आपको बुलिश मार्केट देखने को मिल सकती है। इसके ऊपर ब्रेकआउट अच्छा खासा आपको कॉल साइड के लिए अप साइड के लिए मूवमेंट देखने को मिलेगा और यहाँ पे अगर पुट साइड के लिए ब्रेकआउट देखने को मिलेगा तो इस तरीके से आपको एक डाउनफॉल के लिए मूवमेंट करता हुआ नजर आ सकता है। तो ये रहे कल की पॉसिबिलिटीज़। तो आपको बस वेट करना है जब मार्केट का अप डाउन अप डाउन करेगा और लास्ट में बस वेट करिए कि कहाँ से इंपॉर्टेंट Support है, कहाँ पे इंपॉर्टेंट Resistance है, उसे ब्रेकआउट करने के बाद आप इजीली फिन निफ्टी की एक्सपायरी के अंदर जीरो टू हीरो ट्रेड्स के अंदर कैपिटल को डबल या ट्रिपल कर सकते हो। चलिए मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट informative video के साथ। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए।